हेलो दोस्तों, welcome to my channel ragini vlogs। तो आज मैं जा रही हूँ अपनी नानी के घर और उसके अलावा मैं एक शादी में भी जा रही हूँ। तो मैं आपको अपना ये सफ़र दिखाती हूँ। मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँ मैं जहाँ जा रही हूँ। और हाँ, मैं अपनी बुआ के यहाँ भी जा रही हूँ तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मतलब मैं एक साथ तीन जगह जा रही हूँ। पहले अपनी नानी के यहाँ जाऊँगी, फिर अपनी बुआ के यहाँ एंड then फिर जहाँ शादी है मैं वहाँ जाऊँगी। तो दोस्तों, हम सभी लोग कार से निकल चुके हैं और ये देखिए, ये मेरा भाई है जो कार चला रहा है और बाजू में मासी बैठी हुई है, पीछे मैं हूँ, मम्मी है और मेरी छोटी बहन है। तो चलिए, मुझे ये सफ़र बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है सब लोगों के साथ में। वैसे भी जब हम लोग village में जाते हैं तो वहाँ के जो नज़ारे होते हैं, वहाँ के जो सीन्स होते हैं, वो देखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो गाड़ी चला चलाने में भी मेरे भाई को बहुत मज़ा आ रहा है और उसके अलावा हम लोग जो सीन देख रहे हैं ये, उसमें भी हम लोग बहुत मज़े ले रहे हैं। जिस शादी में हम लोगों को जाना है वहाँ पहुँचने में हमें लगभग तीन घंटे लग जाएंगे। तो एक घंटे में तो हम लोग नानी के घर पहुँच जाएंगे और एक से डेढ़ घंटा लगेगा अप्रॉक्स। और उसके बाद फिर हम लोग थोड़ी देर वहाँ रुकेंगे, फिर बुआ जी के यहाँ जाएंगे, वहाँ रुकेंगे थोड़ी देर और फिर उसके बाद में जहाँ शादी है वहाँ जाएंगे। ये देखिए, ये एरिया कितना हरा भरा है। वैसे यहाँ से जितना भी एरिया आप देखेंगे वो सब आपको ऐसा ही हरा भरा मिलेगा। बहुत बड़े बड़े पेड़ और उसके अलावा यहाँ की जो रोड है वो भी बहुत अच्छी है। ये देखिए, ये पानी, छोटा सा तालाब है। और अब हम लोग नानी के घर के थोड़े पास पहुंच ही चुके हैं। ये वीडियो मैंने थोड़ा शॉर्ट किया है क्योंकि आप लोगों को मैं इतनी लंबी जर्नी तो दिखा नहीं सकती थी, इसीलिए देखिए कितना प्यारा लग रहा है हरा भरा। दोस्तों, village में एक ख़ास बात होती है कि आपको सबके घर में गाय तो देखने मिलेगी ही, जो कि हमारी माता के रूप में पूजी जाती है। और ये देखिए यहाँ के घर अच्छे लग रहे हैं ना। चलिए अब हम बस थोड़ी ही दूर पर है यहाँ से, नानी के घर पहुँच ही चुके हैं। और अब मेरा ये भाई कार पार्क कर रहा है। फिर हम लोग यहाँ गाड़ी रख के अब सब नानी के यहाँ। नानी का ये जो घर आप देख रहे हैं ये अभी थोड़ा सा तोड़ा गया है इसको, क्योंकि बनाया जा रहा है यहाँ पे नया घर उनका। तो आपको यहाँ थोड़ी सी टूट फूट देखने को मिल सकती है। ये देखिए, ये मैं पीछे आ गई, ये पीछे का सीन है। अभी नानी का घर बनने का है। और ये देखिए, मैं आपको ये सब तरफ से दिखा दे रही हूँ।
एक्चुअली इसकी हालत बहुत जर्जर हो गई थी इस घर की तो इसे तोड़वा करके फिर से बनाया जा रहा है। ये सीढ़ी ऊपर जाने के लिए। चलिए अब मैं आपको ये वाले रूम में ले चलती हूँ। ये भगवान जी। और ये यहाँ ज़्यादा लाइट नहीं आता है, इसलिए थोड़ा बंद बंद सा लग रहा है ये रूम। और ये है सामने फ्रंट का सीन। ये फ्रंट वाला रूम है। अब मैं यहाँ से पीछे जा रही हूँ। सब लोगों के साथ यहाँ पे थोड़ी देर बैठूँगी, उसके बाद बातें करेंगे हम सब। अब मैं, अब हम निकल रहे हैं यहाँ से। ये देखिए, ये बाहर का है सीन। अभी ये घर जो बन रहा है उनके, इसके लिए ये यहाँ पे सेंट लाई गई है। और अब हम लोग निकलने वाले हैं। अपनी छोटी सिस्टर से बोला था ये पैकेट्स रखने के लिए कुछ तो वो लेके आ गई है और अब हम लोग गाड़ी में भी बैठ गए हैं और धीरे धीरे कार चलने लगी है। और अब थोड़ी ही देर में हम अपनी बुआ के घर पहुंच जाएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे। मुझे लगता है कि यहाँ थोड़ी बारिश भी हुई है क्योंकि ऐसा मौसम बना हुआ है अभी बारिश वाला। और ये जो आप इतनी ग्रीनरी देख रहे हैं तो वो बारिश के ही कारण है। खैर जो भी हो, लेकिन हम सबको मज़ा तो बहुत आ रहा है। अब मौसम बारिश वाला हो या बारिश ना हो, पर हमें बहुत मज़ा आ रहा है। और अब जो सीन आने वाला है, ये देखिए बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर सीन है ये। कितना मस्त लग रहा है इसे देखने में। और अब हम लोग बस बुआ के घर पहुंच ही गए। ये देखिए हम लोग ने वहाँ से एंट्री की और ये बुआ जी का गार्डन है राइट साइड में। बुआ जी ने बहुत ही सुंदर सुंदर फूल बना लगा के रखे हैं। ये देखिए ये पिंक कलर का वर्बीना पॉर्चुलाका। ये देखिए बुआ जी का घर। अब हम सब लोग अंदर एंट्री कर रहे हैं। ये अंदर से मैं आपको घर दिखा दे रही हूँ। सब लोग पीछे की तरफ जा रहे हैं। क्या है ना कि मैं यहाँ पहली बार आई हूँ तो इसीलिए आप लोगों के साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ। <laughs> जी हाँ, आप लोग सोच रहे होंगे पहली बार बुआ जी के घर, तो एक्चुअली हुआ क्या था, पहले बुआ जी लोग पुराने घर में रहते थे और उसके बाद फिर ये नया घर बना है, तो मैं उसके बाद पहली बार आई हूँ यहाँ पे। और अब हम लोग निकलने वाले हैं शादी वाले घर में, तो चलिए मैं आपको वहाँ भी ले चलती हूँ अपने साथ। ये देखिए अब हम लोग शादी वाले घर में आ गए हैं। यहाँ खाना पीना चल रहा है, खाने पीने की तैयारियाँ हो रही है। हम सब लोग साथ बैठकर खाना खाएंगे और फिर अब यहाँ से निकलेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।